मेरा चैनल में आप सभी का स्वागत है। कार्तिक महीना शुक्ल पक्ष नवमी को amla nomi पड़ता है। इसे अक्षत नवमी भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन किया गया पुण्य अक्षत रहता है। आंवले गछ की पूजा किया जाता है। सारी सामग्री जैसे रोली मोली, चंदन, दीप धूप, अक्षत यानी चावल, नैवेद्य यानी प्रसाद, सारी सामग्री लेके आप पूजा करें। इस दिन आप परिक्रमा जरूर दें। आठ, एक सौ आठ, सात, ग्यारह, जितना हो सके आपसे उतना परिक्रमा जरूर दें। अन्नकूट का प्रसाद भगवान को भोग लगाकर खुद पाएँ। यदि कार्तिक महीना का व्रत रखते हैं तो भोजन में एक आंवला ज़रूर लें या फिर कुछ टुकड़े ज़रूर लें या फिर आंवले की चटनी भी बनाकर खा सकते हैं। यानी आंवला भोजन में लेने का महत्व है। आइए आंवले नमी का कहानी बताती हूँ। एक आंवला राजा था, रोज सवा मण सोने का आंवला दान करता था। दान किए बिना वो भोजन नहीं करता था। ये बात उसकी बेटा बहू को चुभ गई कि सारा धन खत्म हो जाएगा। तो एक दिन बेटा बोला कि पिताजी, आप ऐसे सोने का आंवला रोज दान करेंगे तो सारा धन खत्म हो जाएगा। तो इस बात को सुनकर राजा रानी जंगल उजाड़ में चले गए और भूखे प्यासे बैठे रहे, क्योंकि दान किए बिना वो लोग भोजन नहीं करते थे। इस तरह सात दिन बीत गया। तो भगवान सोचे, इसका साथ नहीं रखेंगे तो दुनिया में कलयुग में हमको कौन मानेगा। उस दिन राजा के सपने में भगवान आकर बोले, तो उठकर देख, पहले जैसे ही तेरा राजपाट हो गया है, धन संपदा हो गया है और आंवला गछ भी हो गया है, तू पहले की भांति आंवला दान करके भोजन कर। तो सपने से उठकर जाग, जब वो जागृत अवस्था में आया, राजा देखा सचमुच का बहुत धन संपदा आ गया है और आंवला गछ उग रखा है। तो वो खूब खुशी के मारे उछल गया और पहले जैसे वो दान करता था वैसे सामान आंवला दान करके दोनों राना राजा रानी खुशी खुशी भोजन करने लग गए। इधर बेटा बहू को बहुत तकलीफ हो गई, अन्न का बेर हो गया।
तो वो सबको ही सलाह दिए कि तुम लोग जंगल में एक आंवला राजा रहता है, वहाँ जाकर उसके पास अपना दुखड़ा सुनाओ, वो ज़रूर दूर करेगा। वो लोग जाकर वहाँ मजदूरी करने लग गए और राजा रानी उनको पहचान गए। तो वो अपने आदमियों को बोले, इनसे मजदूरी कम करा के ज़्यादा पैसा देना। ऐसे ही थोड़े दिन बीत गया। एक दिन रानी बोली अपनी बहू से कि मेरा सिर नहला दे। सिर नहलाते नहलाते बहू रोने लग गई और उसके आँसू रानी के पीठ पर गिर गया। रानी पूछी, तू क्यों रो रही है? तो बहू बोली, मेरी सास के भी पीठ पर ऐसे ही मस्सा था, हम लोग उनको घर से निकाल दिए, यानी दान करने से मना किया तो वो लोग घर से निकल गए थे। तो रानी बोली, हम लोग ही तुम्हारे वही राजा रानी यानी सास ससुर हैं, तुम हम लोग को दान करने से मना किया, पर भगवान हमारा सत रख के हमारे धन संपदा कर दिए और खूब सारा पूर्व भांति आंवला का बंदोबस्त कर दिए। तो बेटा बहू दोनों माँ पिताजी से माफ़ी मांगने लग गए और सब कोई फिर से अपने राज्य वापस आकर एक साथ रहने लग गए। हे भगवान, जैसे राजा रानी का साथ रखे वैसे ही हमारे भी रखना। सब जो भी amla nomi का पूजा करते हैं सबकी रखना। तो इसके बाद एक छोटी सी गणेश जी की कहानी भी आप सुन सकते हैं, तो वो भी बता देती हूँ। एक मेंढका और एक मेंढकी, यानी दोनों जन रहते थे। तो मेंढकी रोज गणेश जी के नाम लेती थी। तो मेंढको बोला कि तू रोज पराये पुरुष का नाम लेती है, मैं तेरे को मोगरी से सिर फोड़ दूँगा। तो गणेश जी आकर दोनों को, गणेश जी को गुस्सा आया तो गणेश जी बोले कि इन लोगों को सबक नहीं सिखाऊँगा तो ये लोग मुझे नहीं मानेंगे। तो राजा की आदमी आकर दोनों ने बाँध कर ले गया। तो दोनों को चूल्हा पर चढ़ा दिए राजा के आदमी, कद कद सीजने लग गए। तो मेंढका बोला मेंढकी को, तेरा विनायक जी को, तेरा गणेश जी को सुमर। तो मेंढकी सुमरते ही दो सांड लड़ते आए और वो जो चूल्हा पर चढ़ चूल्हा पर सीज रहे थे, वहाँ पर सींग मारे तो वो टूट गया और दोनों सरोवर पर चले गए। इस तरह मेंढका मेंढकी का गणेश जी भगवान रक्षा करे। तो हे गणेश जी भगवान, जैसे मेंढका मेंढकी का रक्षा करे, हमारी भी करना, सबकी करना।